तो यार आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Survivor Series War Game के Official Match-card की। इसके अलावा कौन सा मैच हमें कहां पर देखने को मिलेगा ये भी प्रिडिक्शन करेंगे। तो भाई शो की जो ओपनिंग है वो हमें देखने को मिल सकती है वुमेन्स वॉर गेम मैच से, जिसमें Bianca Belair, Charlotte Flair, Becky Lynch, Shotzi Blackheart versus Damage Control and Asuka शामिल हैं। सेकंड जो मैच है वो हमें देखने को मिल सकता है कार्लिटो वर्सेस सेंटोस एस्कोबार के बीच में। इसके बाद जो थर्ड मैच है वो हमें देखने को मिल सकता है वुमेन्स वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए Rhea Ripley versus Zoey Stark के बीच में। अच्छा यार ये मेरी प्रिडिक्शन है, बाकी जरूरी नहीं है कि इसी ऑर्डर में ये मैच हमें देखने को मिले, मतलब हो सकता है कि कोई मैच आगे या पीछे हो जाए। फोर्थ मैच जो कि हमें देखने को मिल सकता है वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए गुंथर वर्सेस the Miz का match. And Survivor Series War Game का जो मेन इवेंट होने वाला है वो है मेंस वॉर गेम मैच, जिसके अंदर एक तरफ Cody Rhodes, Seth Rollins, Sami Zayn, Jey Uso और रैंडी ऑर्टन होने वाले हैं। वहीं दूसरी तरफ जजमेंट डे से Finn Balor, Damian Priest, Dominik Mysterio, JD McDonagh और ड्रू मैकिंटायर होने वाले हैं। ऐसे हो सकता है कि ये मैच हमें शो की शुरुआत में ही देखने को मिल जाए, जैसे कि पिछले साल देखने को मिला था। अगर रैंडी ऑर्टन के अलावा किसी और का रिटर्न हो रहा है तो किसी और से, मतलब आप मेरा समझ रहे हो ना। बाकी मैं नाम नहीं लूंगा भाई, आप लोग कमेंट में बता दो मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, और ये भी बता देना कि आप लोग किस मैच के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो। मैं तो यार पर्सनली मेंस वॉर गेम के लिए ज्यादा एक्साइटेड हूँ और उस रिटर्न के लिए भी। बाकी यही पांच मैच हैं जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने Survivor Series War Game के लिए ऑफिशियल किए हैं। तो वीडियो को भी हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना।